नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों इस पेड़ के नीचे है दस कडूर का धन प्रंतु आपको केशे मिलेगा जानने के लिए आज के इस वीडियो को शुरूर से लिकर अंध तक जरूर दिखिएगा जी दोस्तों दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में बहुत बड़ा शमतकार होने वाले हैं जी दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपकी जुनकाल में शारे दुखों का अंत होने वाले हैं अब आप शबी की जुनकाल में कुश्यों की बारिश होने वाली है जिया दोसों हम आप शिभी को बता दें कि पिछले कई शमयों से आपकी जुनकाल में लगातार दुख, शमर्शाएं और परिशानियां ही चल रही थी कभी भी उम्मिद की नई किरन आप शिभी की जुनकाल पर नहीं जगे और दोसों आप अपने जुनकाल में बहुत ज़्यादा परिशान हो गए लेकिन दोस्वों माप शिभी को बता दे कि आप यह बात तो जानते ही है कि भगवान के घर देर है अंदेर नहीं है जा दोस्वों भगवान व्यक्ति के मदद आवश करते हैं बले ही उपना रूप में नाये लेकिन दोस्वों रूप बदल कर किशी शंकेत के दोवरा उनकी एशे मदद करते हैं उनकी जुँकाल में शिचमतकार करते हैं कि दोस्वों उनका जीवन ही बदल जाता है जो गर्वों के स्थिती बनने वाली है जो गर्वों में गोचर होने वाले हैं आपको बहुत ही बड़ा धन देने वाले ग्रह है जिए दोसों हम आप शिप को बता दें कि एकेशे पेड़ हैं जिनके पास दस कड़ोरों का भी धन है अगर आप इनकी पहचान कर लेंगे तो दोसों यकीन मानिए यह आपके पूरा जीवन को ही बदख शकता है जिए दोसों मिल सकता है छबी जनकारियां पूरी तरह गरह गोचर पर निमीत है शादी साथ दोस्तों आपको अपने जुनकाल्व में कौश सब्सविशे शावधियां रखनी है तक दोस्तों फिर शे यह जो में आपकी जुनकाल्व में दोबारा ना आए जिए दोसों उनके लिए जए दोसों उच्षे पहले दोसुं जो भी मालक्शमी के शच्चे भक्त हैं और आ य当 कमेंट वक्त में सच्चे मनार को अशरबाद्ष में को प्राप्ट होगा मतली के एक घ्यान से नहीं कि के होनी है तो हम सत्षैंक भजन शेवा शिम्रन क्यों करें जो इंसान मौज मस्ति करता है विर्द्य तो उसकी भी होगी तो दोस्तों भगवान श्री किस जी नहीं जुन से कहा कि है पार्थ बिल्ली जब चूहे को पकड़ती है तो दातों शे पकड़कर उसे मार कर खा जाती है लेकिन जब उन्हीं दातों से जब अपने बच्चों को पकड़ती है तो उसे मारती नहीं बहुती नाजुग तरिकेशे एक जगह से दुसरे जगह पहुंचा देती है तात भी वही है मूँ भी वही है पर परिणाम अलग-अलग होता है ठीकोशी प्रकार मिर्तियों शभी क्यों होगी पर एक प्रभु क द्धाम में और दुसरा चौरासी के चकर में जीया दोस्तों तो दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण का हिया घ्यान अगर आपको सच्चा लगा हो इन पर यकिन हुआ तो दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बोक्ष में लिख दें जैश्री कृष्णा रादे रादे तो रहत सबस्तों सके शाहत बात करते हैं के अब पेशों का पेड़ आपको कहां पर मिलेगा किश या दसकडोरों का धन आप मेलेगा? मालेक्षमिका अश्रवाद आपकी जुनकाल पर यो होगा कौन-कौन शी बड़े कुछ कुपरे आपको देने वाले हैं शाथे-शाथ दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में कौन-कौन शी विशेश शावधनिया रखने चाहिए दोस्तों बात करते हैं पूरे विश्तारशी दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा दोस्तों सबसे विशेश जानकारी हम आप शिवी को बता दे कि इस धन को प्राप्त करने के लिए आपको कुछ बातों का बहुत ज़्यदा विशेश ध्यान रखना होगा अगर आ दोस्तों वीडियो को पौहँदा गौषज सुने मंत धन की बात आती है दोस्तों मना लक्षमी का वाश्च म मोही होता है जहां पर शूख-श्रांथ होता है जहां पर शुक्षुविधाय होती है जे दोसों हम आप शुब को बता दें कि जिसके घर में शुक्षुविधाय होती है यकीर मानी उनके घर में मालक्षमी का वास अवशी होता है तभी तो वहां पर मा शुक्षुविधाय होती है तभी तो उनके घर में खुश्यान जगमा में है नजर नहीं है दोस्तों आपको श्रभ नचाल स्थी चर्वार लोत घंतशीम सपायों को करना चाहिए दोसों को यह बनर निस नहीं दोस्तों तो आपको यह दन या पैशा मिलेगा इस प्राड़ के आप it कुछ शंकेत देने वाले हैं जे दोस्तों ऐसे ही आपको यह धन नहीं मिल सकता तो दोस्तों कौन शेंट मिलने वाले हैं आगे इस वीडियो में बात करेंगे जे दोस्तों आप शुभी को बता दे कि मालक्ष्मी हमेशा अपने भक्तों की जुनकाल में बहुत बड़े- जर्ल गए हैं दिन दूगनी रात हर्चोंगनी तरक्टी करने लगते हैं जे दोस्तों और आपके उनकाल में एशे ही पष्तिती का निरमान श्वैंः मालक्ष्मी करने वाले हैं जे दोस्तों और ये पेड की नीची जो पेशा है आप सभी को पराप्त होने commence जो कि आपको शुनाई देता हो तो दोसों आपका शपन नहीं होगा वाका आपका शपल नहीं होगा मालक्षमी इंसे प्रशन शंतूश नहीं होगी तो दोस्तों आपको प्रिशन काल में करना क्या है कि जब भी आप अपने घर में पूजा करें कोई भी शुब मंगलिक कारी करें तो दोस्तों एशे अस्थान पर करें जहां पर किसी के लडाई के जगडे के या पर ऐसे हला जो तानाशाहई के हो वो आपके कारों में नहीं आना चाहिए और आपका मन, आपका आत्मा, श्वेंग मालक्षमी के पाश शमर्पित रहना चाहिए जह दोसों इनसे मालक्षमी परशन तो होगी शाती आपके भाग को भी चमतका देंगी जे दोसों इन बातों का वीश्य स्ध्यान आपको अपने जूनकाल पर रखने हैं तभी दोसों यह धन आपको पराप्ध हो शकते हैं जे दोसों पूर्ष तो मालक्षमी शुविबगतों के शर्दाश शुविप्रशन हो जाते हैं लेकिं दोस्वों शर्दा शबसे बड़ी चीज है कि अपने शाफ शफाई और अपने घर की स्वक्सता पर आप ध्यान दे। शाफ शुत्रे अस्थानों पर ही मा लक्षमी का वास होता है। तभी दोस्वों आपके घर में भी पेशों की बढ़त्री होगी। तभी आपके घर में बरक्कत होना भी प्रारम हो जाएगा। जै दोस्वों अगर आप अपने नुकाल में इन शबी बातों का ध्यान नहीं दखते थे तो दोस्वों आशे ही रखना प्रारम कर दें। दोस्वों यकीन मानिए मा लक्षमी का वास आपके घर पर आवश आपको मिलेगा और पर दोस्वों श्रहब आपके को दिखाई देदोस्वों यकीन मानिए ले और रिश मत नहीं में खुलने वाले नियम ने कई नीम का पेड़ दिख जाए तो दोस्तों वह तो मालक्षमी का शब्षे बड़ा घर है जिए दोस्तों यकीन मानिए आपके जीवन को ही बदल देगा लेकिन दोस्तों आप केश्वे पहचान सकते हैं कि कौन से पेड़ की नेचे या धन है केश्वे आपने प्राप कर सकते हैं कौन सी दिन रखना चाहिए उत्वी जानकारियों कि दोस्तों जान लें तभी जीज आपके उपर काम करेंगा घर्गलह को एक पकॉर दिनंगे जबड़ा दिए मन करें । को शाह ले और सच्चे मन्द से शुभा ऊठकर माअलक्षमी के मंत्रों का आपस जाप करें जी में चाहिए क्षब आपके घर में गंगा जल हैं तो दोस्तों उन्हें लेकर शुभा उठकर अपने आपको पवित्र करकर दोस्तों उठ जाएं और अपने घर के उत्री और पश्मी कौन के जो भी आपको पेड़ दिखाई दे उसकी सामने आपको से ले जाना है जो कि अमरी तिबेला का शमय है दोसों यह में मालक्षमी की दिविशक्तियां दोडती है जो कि आपके जिनकाल में आपको उन पेड़ों की और अक्रश्यत करेगा जो दोसों ध्यान सुनएगा कि तीन बज़े से लेकर पांच बज़े के बीच का शमय होगा मालक्षमी के अमरी तिबेला का मुहरत पेला का शमय होगा जो कि दोसों धन की और आपको खिस्ता तला और एक फूले लेकर जाना है ये दोसु और जाते उस पेड की नीचे आपको एक führt का गड़ा करते न है जैदोसओं वहां चुप साप घर चलाए पैर को पीछे करके कि दोस्वों और मुझने के बाद दोस्वों आपको दोबारा पैड की दरब देखना नहीं है जिए दोस्वों और घर चला आना है और अगली शुबह आपको जाकर देखना है कि वह फूल और शिंदुर उस गड़े में है तो अगर कोई व्यक्ति देख लें अगर कोई व्यक्ति आपको यह किरिया करते समें टोक देगा तो दोस्वों आपका काम भी खराब होशकता है तो ध्यान रखिएगा कि जब भी आप इस पेड़ की रीचे जाये जब भी आप इस असुबब्बकारियों को करने जा रहे हैं त तो दोस्तों कभी भी आपने दुनकाल पर में घमद ना करता है को दोस्तों अगर आपने पाराप्ड कर लिये तो दो फिरी प्रेश को पर उपर बीक्ति उपके उठ जाएगी और यह पेशों का किसी को अब पाताए को इन प्रापạo कर ले साथ बोस्त nggaka को बता दे कि शमिशमे पर मालक्षमी के अस्तानों में भी आपको पेश्विदान पुन करें मालक्षमी के उपर शर्दा विश्वास करें घर में भी मंदिर बनवाएं दोस्तों मालक्षमी के उपर अपने आपको शमिर्थ पिल करें कि दोस्तों मालक्षमी ही है जो कि आपके जीवन को धुल आकर उन्हें प्रेइम उन्हें प्रेइम खिलाएं इसकी बंख औरवस्थ और दक्षिनदें एक और अश्रवाद लेएशाकरननेसे मालक्षमी प्रशन होती है धन की प्राप्ति होती रहती है आपको इशालागतार तीन शुक्रवार तक करते रहना होगा जी दोसों दोसों उमीद करते हैं आज कर यह वीडियो आपको प्रशन आया है तो दोसों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूले धन्यवाद